अगर आप दोस्तों Phonepe app से किसी भी mutual fund में पैसे invest करते हैं या फिर invest करना चाह रहे हैं तो उसके पहले आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में एक ऐसी चीज़ बताने वाला हूं जिसे देखे बिना आपको इसमें यहाँ पर invest नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये ऐप आपसे ज़्यादा चार्जेस लेता है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर इसके यहाँ पर मतलब Investment वाले फीचर को ओपन कर लेना है। आप यहाँ से वेल्थ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इसका Investment वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल के लिए कोई सा भी एक mutual fund ले लेता हूँ और उसमें मैं आपको बताता हूँ कि ये ऐप कैसे आपसे ज़्यादा चार्ज लेता है। तो यहाँ पर मैंने ICICI Prudential Value Discovery Fund को ओपन कर लिया है। यहाँ पर मैंने इसको ओपन किया और उसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इसकी सारी डिटेल्स आ जाएगी कि इसने कितना रिटर्न वगैरह दिया है। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें आपको दो चीज़ें ध्यान देनी है, पहला है expense ratio और दूसरा है प्लान टाइप। आप देख सकते हैं कि इसका जो प्लान टाइप है वो रेगुलर है और इसका जो expense ratio है वो 1.55% है। Expense ratio वो होता है जो ये ऐप आपसे सालाना आपके टोटल अमाउंट का चार्ज लेता है। जैसे 1.55% है तो ये आपसे जितना भी आप पैसा invest करोगे उसका 1.55% अमाउंट ये अपने पास रख लेगा। तो ये मतलब एक प्रकार से चार्जेस होता है। अब इसी फंड को मैं दोस्तों आपको दूसरे ऐप में ओपन करके दिखाता हूं और उसमें आप देख पाएंगे कि expense ratio कम है। जैसे मैंने यहाँ पर ग्रो ऐप को ओपन कर लिया है। आपको पता होगा कि ग्रो ऐप एक बहुत ही बढ़िया स्टॉक मार्केट में पैसे लगाने वाला ऐप है और इसमें मैंने यहाँ पर उसी फंड को ओपन कर लिया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि इसका जो expense ratio है वो बहुत ही कम है। आप देख सकते हैं कि इसका expense ratio 0.99% है। बाकी सारी चीज़ें इसमें सेम हैं, लेकिन आप expense ratio देख सकते हैं कि 0.99% है। मतलब ये जो फंड है ये अगर आप ग्रो ऐप से इस फंड में अपना पैसा डालते हैं तब सालाना ये आपसे 0.99% चार्ज लेगा। लेकिन इसी जगह अगर आप Phonepe से डालते हैं तब उसमें आपको 1.55% देना होगा। ऐसा इसलिए है कि जब आप ग्रो ऐप से इसमें पैसे invest करते हो तो आपके पैसे डायरेक्ट इस फंड में invest होते हैं, लेकिन जब आप Phonepe से invest करते हो तब आपके पैसे Phonepe के थ्रू invest होते हैं। इसीलिए इसका जो यहाँ पर चार्ज है वो 0.99% ही है, लेकिन जो आपसे एक्स्ट्रा चार्ज इसमें लिया जा रहा है वो Phonepe app के द्वारा लिया जा रहा है और इसीलिए ये जो इसका प्लान है वो रेगुलर है। जो रेगुलर प्लान टाइप होता है उसमें एक मिडल मैन होता है, मतलब जिस ऐप से आप पैसे डालते हैं उसको भी उसमें ऐड किया जाता है और वो भी चार्ज लेता है। लेकिन जो प्लान टाइप यहाँ पर डायरेक्ट होता है, मतलब दो प्लान होते हैं, एक डायरेक्ट प्लान और एक रेगुलर प्लान। अगर आप रेगुलर वाले से invest करेंगे तो उसमें आपको चार्ज ज़्यादा देना होता है और अगर आप डायरेक्ट वाले प्लान से invest करते हैं तब उसमें आपको चार्ज इतना नहीं देना होता है।
तो इसीलिए अगर आप Phonepe से mutual fund में पैसे डाल रहे हैं तो अगर आप थोड़ा बहुत अमाउंट डाल रहे हैं तब आप यहाँ पर उसी से इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ज़्यादा अपने पैसे इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तब आपको ग्रो से या फिर किसी एंजल वन, ज़ेरोधा, मतलब एक प्रॉपर ब्रोकिंग ऐप से आपको पैसे इन्वेस्ट करने चाहिए, क्योंकि वहाँ से जब आप पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो वो डायरेक्ट mutual fund में इन्वेस्ट होते हैं। आपको यहाँ पर मिडल मैन को कोई भी चार्ज नहीं देना होता है। लेकिन जब आप Phonepe से इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें Phonepe एक मिडल मैन बन जाता है और वो भी आपसे थोड़ा बहुत चार्ज लेता है। तो इसीलिए दोस्तों मैंने सोचा कि आपको इसके बारे में ज़रूर बताना चाहिए, क्योंकि अगर आप Phonepe से ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो वहाँ पर बहुत सारा पैसा आपका चार्ज देने में ही चला जाएगा। इसीलिए अगर आप ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप किसी अच्छे ब्रोकिंग ऐप से कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आपके लिए ये थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ ही अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप उसे हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।